दोस्तो आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं भारत के राश्पती को कितनी सेलरी मिलती है सेलरी के साथ साथ इन्हें क्या-क्या सुभधाय मिलती है और हाँ रेटार होने के बाद क्या-क्या सुभधाय मिलती है आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं तो आईए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं दोस्तो आजादी के बाद से भारत कई तरह की चुनोतियों से निप्टा है देश में कभी आतिक तंगी, कभी दंगे, कभी भुक मरी, तो कभी महामारी फैली हलागे दोस्तो इसके बाद भी भारत आगे बढ़ता रहा और आज सबसे बड़े लोक तंत्र और प्रमुख विकासिल देश के रूप में उभरा है भारत आज हर छेत्र में बिश्व की धोरी बन रहा है देश को यह उपलब्धी यहां के नेत्रित्य के कारण मिली है राश्पती देश का मुखिया होने के साथ साथ भारत का प्रथम नागरिक भी होता है राश्पती भारती ससस्त्र बलो के कमांडर इंचीब भी होते हैं भारत में राश्पती का चुनाओ निर्वाचक मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है दोस्तो इसमें संसत के दोनों सदन प्रदेशों के विधान सभाओ के निर्वाचि सदस्य सामिल होते हैं भारत का राश्पती यहां के राश्पती भवन में रहते हैं जो दुनिया का सबसे बड़ा राश्पती भवन है दोस्तो आये जानते हैं राश्पती की सेलरी कितनी होती है दोस्तो इस समय भारत के राश्पती का प्रतिमाह 5 लाक रुपे सेलरी के रूप में मिलती है जिस पर उन्हें किसी भी तरह का टैक्स नहीं चुकाना होता इसके अरावा राश्पती को कई भद्ते भी मिलते हैं दोस्तो नई दिल्ले में इस्तित राश्पती भवन भारत के राश्पती का आधिकारिक निवास है यह दो लाख वर्गे फिट में बना हुआ है और इसमें 340 कमरे हैं यहाँ पर करीब 200 लोग काम करते हैं आपको पता होना चाहिए कि राश्पती के निवास, स्टाफ, महमानों और भोजन आधि पर सालाना करीब 22.5 मिलियन खर्च होता है जी हाँ 22.5 मिलियन दोस्तो इसके साथ साथ भारत के राश्पती को फ्री इलाज और आवाज की सुभधाय मिलती हैं जो की आजिवन के लिए होता है और दोस्तो भारत के राश्पती कस्टम बिल्ट ब्लैक मसरीज बेंज एस छासो पुल मैन गार्ड के हकदार हैं राश्पती के पास आधिकारिक यात्राओं के लिए हतियारों से लैस लंबी गाड़ी लिमोजीन भी साथ होती है साथ ही राश्पती के कारवा में 25 गाड़िया होती है राश्पती के पास 86 प्रेसिडेंसियल बाड़ी गाड़ होते है और दोस्तो इतना ही नहीं राश्पती को रिटायर के बाद पिंसन के रूप में 1.5 लाक रुपए प्रतिमा मिलता है साथ ही स्टाप पर खर्च के लिए 60,000 रुपए महीना अलग से दिया जाता है दोस्तो जीवन भर के लिए एक मुक्त बंगला मिलता है दो मुक्त लेंड लाइन और एक मुबाइल फोन भी मिलता है और दोस्तो इतना ही नहीं ट्रेन या हवाई मार्ग से एक साथी के साथ मुप्त यात्रा वा जीवन भर के लिए मुप्त वाहन सुबदा भी मिलती है दिल्ली पुलिस की सेक्यूर्टी और दो सेक्रेटर की भी सुबदा मिलती है तो दोस्तो हम उमीद करते हैं आज के इस वीडियो में आप जान पायो होंगे कि भारत की राश्पती को कितनी सेलरी मिलती है और साथ में क्या-क्या सुबदा मिलती है और रेटायर होने के बाद क्या-क्या सुबदा मिलती है दोस्तों वीडियो की जानकरी आपको अच्छी लिगी हो तो एक like और वीडियो को लोगो तक सेर भी कर दिजिए और हाँ अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके साइड में बिल आगन तो भी किलिक कर लीजिए और दोस्तों आपको बता दें भारत के प्रधार मंतरी को कितनी सेलरी मिलती है और साथ में क्या-क्या सुभधाय मिलती है इस टॉपिक पर भी हम एक वीडियो बना चुके हैं और भारत के उपराश्पति को कितनी सेलरी मिलती है और साथ में क्या-क्या सुभधाय मिलती है इस टॉपिक पर भी एक वीडियो हम बना चुके हैं दोस्तों दोनों वीडियो का लिंक इस वीडियो के नीचे डिस्रिप्सन में दिये हैं, आप लिंक पर क्लिक करके वीडियो को पूरा देख सकते हैं, बाके दोस्तों नेक्स वीडियो मिलते हैं नेक्स टॉपिक के साथ, बाके तब तक के लिए आप सभी का आपना कीमती समय द धन्यवाद